तो आज की इस वीडियो में हम लोग Takeover को समझेंगे कि Takeover क्या होता है और कितने टाइप्स के Takeover होते हैं। ओके, तो Takeover एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है Strategic management में, जो काफ़ी मिलता जुलता है uh, हमारे एक्विजिशन से। ओके, तो ये काफ़ी कंफ्यूजन पैदा करता है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग Takeover का मीनिंग समझेंगे और फिर हम लोग कितने टाइप्स के टेक ओवर्स हो सकते हैं उसको भी समझेंगे। सबसे पहले इसका मीनिंग से स्टार्ट करते हैं। A takeover occurs when a company makes a bid to assume control of or acquire another, often by purchasing a majority stake in the target firm. तो यहाँ पे दो कंपनी है, एक कंपनी क्या करती है, इस कंपनी में बिड लगाती है। कैसे बिड लगाती है? अक्सर क्या करती है, उससे ज़्यादा से ज़्यादा उस कंपनी का शेयर खरीद लेती है, जिससे इस कंपनी के पास इस कंपनी का पूरा का पूरा जो ओनरशिप कंट्रोल होता है, ऑपरेशन कंट्रोल जो होता है, सारा का सारा इसके हाथ में आ जाता है। ओके, तो इसे क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है Takeover. इस कंपनी ने इस कंपनी को Takeover कर लिया। कैसे कर लिया? इस कंपनी के ज़्यादा से ज़्यादा क्या किए, ज़्यादा से ज़्यादा जो स्टॉक रहते हैं उसे खरीद लिया। Okay, so in take over process the company making the bid is the acquirer. तो ये जो कंपनी है ये होगी एक्वायरर, क्योंकि ये बिड लगा रही है। While the company it wishes to take control is called acquire target. मतलब ये कंपनी जिस कंपनी को खरीदना चाहती है, जिसका कंट्रोल लेना चाहती है, उसे क्या बोला जाता है, टारगेट। ओके, तो समझ में आ रहा है Takeover क्या होता है। अब मैं बताता हूँ Takeover और एक्विजिशन में डिफरेंट कहाँ हो जाता है। तो Takeover जो होता है ये काफ़ी हॉस्टाइल प्रोसेस है, मतलब आ, ये कंपनी ये मार्केट में अच्छा कर सकती है और हम लोग हम लोगों को लगता है कि इससे हम लोगों को खतरा है या हम लोग इस कंपनी को नहीं चाहते हैं अपने एज अ कॉम्पिटिटर। तो हम लोग क्या करते हैं, तो कंपनी उसका ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक खरीद लेती है और उसका सारा कंट्रोल अपने हाथ में ले लेती है। ओके, लेकिन जो एक्विजिशन है वो काफ़ी फॉर्मल प्रोसेस है, काफ़ी डॉक्यूमेंटेड प्रोसेस है और काफ़ी मैनुअल प्रोसेस है, जिसमें दोनों बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो होते हैं वो एक दूसरे की सहमति होती है, वो भी बेचना चाहती है, ये भी खरीदना चाहती है। लेकिन Takeover में कभी-कभी क्या होता है कि जो कंपनी को एक कंपनी खरीदना चाहती है वो नहीं चाहती अपने आप को बेचना, उसे क्या बोला जाता है, Hostile takeover, जिसके हम लोग अपने Types of Takeover में डिस्कस करेंगे अभी। ओके, तो सबसे पहला वाला जो Takeover होता है, सबसे पहला टाइप का होता है, वो होता है Friendly Takeover. तो Friendly Takeover क्या होता है? When both parties are agree, मतलब जब दोनों पार्टी के, दोनों कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर एग्री करते हैं कि हाँ, एक एग्रीमेंट साइन करते हैं और उसके बाद एग्री करते हैं कि हम दोनों को आ, हमें इस कंपनी को इस इसे बेचना है। ओके, तो इसे क्या बोला जाता है, फ्रेंडली, मतलब दोनों पार्टी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सहमत थे, ओके, एग्री थे Takeover के लिए।
दूसरा क्या आता है, Hostile takeover. तो Hostile takeover क्या होता है, when one party BOD that is board of director do not agree for the bid. मतलब एक पार्टी, दो कंपनी है, एक कंपनी इसे खरीदना चाहती है इसे, लेकिन ये कंपनी जो है वो नहीं चाहती बिकना, या हो सकता है इसे अपने आप को, अ, नहीं बेचना चाहती है, ये किसी और को बेचना चाहती है क्योंकि उसे लग रहा है कि ये काफ़ी कम दाम दे रहा है, या कोई और रीज़न भी हो सकता है। लेकिन ये कंपनी क्या करती है, क्योंकि इसके पास ज़्यादा से ज़्यादा, अ, ओनरशिप कंट्रोल है, तो ज़बरदस्ती ऑन द बेसिस ऑफ, अ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जो है उसके बेसिस पे इस कंपनी को Takeover कर लेती है, इसका उन, इसका जो, अ, ऑप-, जो भी ऑपरेशन होता है खुद कंट्रोल करने लगती है। तो इस टाइप का जो Takeover क्या होता है, इसे बोता, बोला जाता है Hostile takeover. जब एक पार्टी का जो, अ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है वो एग्री नहीं होता है, बिकॉज उनको लगता है कि वो काफ़ी, अ, ज़्यादा, अ, वो काफ़ी ज़्यादा डिज़र्व करते हैं जितना ये कंपनी इन्हें दे रही है। तो अगर ये कंपनी ने इस पे ज़्यादा से ज़्यादा, अ, इस कंपनी में ज़्यादा शेयर नहीं है तो ये इसे नहीं खरीद पाएगी, लेकिन अगर इसमें 50% से ज़्यादा शेयर इस कंपनी के पास है तो ये वो चाहे या ना चाहे इसे खरीद सकती है। ओके, फिर क्या आता है, Reversed Takeover. तो ये क्या होता है reverse take over, when a private company take over a public company. मतलब एक बहुत बड़ी प्राइवेट कंपनी है, एक छोटी, अ, पब्लिक कंपनी है। तो अब प्राइवेट कंपनी ने क्या किया, इस पब्लिक कंपनी को, या मीडियम साइज़ की पब्लिक कंपनी है, इस पब्लिक कंपनी को एक्वायर कर लिया, इसका टे-, इसको Takeover कर लिया। क्यों किया उसने, जिससे ये कंपनी भी अब एक पब्लिक कंपनी में लिस्ट हो पाए। जैसे आईपीओ जो होता है ना, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, तो उन सब के झंझट से हटने के लिए डायरेक्ट इसने, अ, एक पब्लिक कंपनी को Takeover कर लिया, जिससे अब ये भी एक पब्लिक कंपनी बोली जाएगी। ओके, तो इसे बोला जाता है Reversed Takeover, जब एक प्राइवेट कंपनी एक पब्लिक कंपनी को Takeover कर लेती है। फिर आता है हमारा Backflip Takeover. तो ये क्या होता है, जब अब फिर बताता हूँ अभी, दो कंपनी है, ओके, ये कंपनी है, ये कंपनी है, ये एक्वायरर है, मतलब जो एक्वायर करना चाहती है, और ये है टारगेट जिसको ये एक्वायर करना चाहती है। ओके, तो इसमें क्या कर रही है, इसने इसको एक्वायर तो कर लिया, इसको Takeover तो कर लिया, लेकिन अपने नाम से बिजनेस करने के बजाय इसने इसी का नाम से बिजनेस करना स्टार्ट कर दिया और खुद एक सब्सिडी कम-, सब्सिडरी कंपनी बन गई। तो इस टाइप का जब Takeover होता है उसे बोला जाता है back flip, back flip, takeover. ये कब हो सकता है? ये तब हो सकता है जब जिस कंपनी को वो Takeover करना चाहती है उसका मार्केट रेपुटेशन काफ़ी अच्छा है, उसका ब्रांड लॉयल्टी काफ़ी अच्छा है, उसका जो कस्टमर बेस है वो इसे छोड़कर और किसी के पास, अ, नहीं खरीदना जाना चाहता, तो वो इसी के नाम से बिजनेस कर रही है खुद सब्सिडरी बन के, तो इसे क्या बोला जाता है? Backflip takeover. तो ये था Takeover पे वीडियो। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो, अ, लाइक कीजिए, नहीं लगा हो तो डिसलाइक कर दीजिए। Thank you.